नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel पर। तो दोस्तों Rpsc eo/ro भर्ती के रिजल्ट को जारी करने को लेकर आप सबके लिए दोस्तों इस समय की बहुत बड़ी और अच्छी अपडेट निकल के आ रही है। जी हाँ दोस्तों, आरपीएससी बोर्ड के द्वारा आयोजित होने वाली दोस्तों eo/ro भर्ती के रिजल्ट को जारी करने को लेकर राधे मीना की तरफ से लगातार दोस्तों आज ट्वीट किए जा रहे हैं। आप भी ज़्यादा से ज़्यादा ट्वीट करें। छः बजे तक लगातार दोस्तों eo/ro मांगे परीक्षा परिणाम को लेकर ट्वीट करने हैं। लगातार छात्र दोस्तों Rpsc eo/ro भर्ती के रिजल्ट को लेकर परेशान है कि eo/ro का रिजल्ट कब आएगा। और दोस्तों eo/ro का जो पेपर हुआ था वो चौदह मई को हुआ था, लेकिन उससे पाँच महीने से ज़्यादा समय हो चुका है, eo/ro का रिजल्ट जारी बोर्ड नहीं कर सका। जबकि दोस्तों इससे के बाद में आरएएस की एग्जाम हुई थी दोस्तों, और आरएएस की जो एग्जाम हुई थी दोस्तों उसका रिजल्ट आपका मात्र उन्नीस दिन के अंदर ही जारी कर दिया गया। तो ऐसे में eo/ro के रिजल्ट को लेकर छात्र परेशान है कि आखिर eo/ro में इतना समय क्यों लग रहा है। हालांकि दूसरी तरफ से बोर्ड के सचिव की तरफ से कहा गया है कि इसी सप्ताह में दस नवंबर तक दीपावली से पहले परिणाम जारी कर दिया जाएगा, जैसा कि बोर्ड अधिकारियों की तरफ से बयान आया है। इसको लेकर तैयारियां चल रही हैं और दीपावली से पहले कभी भी रिजल्ट जारी हो सकता है। हालांकि दूसरी तरफ छात्र ये भी परेशान है कि नॉर्मलाइजेशन किन पारियों में किया गया, कि दो पारियों में पेपर हुआ था दोस्तों, आरओ और ईओ का जो पेपर हुआ था वो एक सौ चार पदों के लिए हुआ था। बाद में दोस्तों इसमें सात पद बढ़ा दिए गए और अब दोस्तों इसमें एक सौ ग्यारह पद हो चुके हैं। तो एक सौ ग्यारह पदों के लिए दोस्तों Rpsc eo/ro भर्ती का रिजल्ट है वो जारी होगा। चुनाव आयोग की तरफ से भी दोस्तों इस पर थोड़ा सा रोक लगी थी, लेकिन बाद में दोस्तों परमिशन दे दी गई है और eo/ro का परिणाम है वो इसी सप्ताह में कभी भी जारी हो सकता है। न्यूज़पेपर में भी दोस्तों अपडेट आई थी, पाँच माह बाद भी eo/ro परीक्षा का दो हज़ार बाईस का परिणाम जारी नहीं हो सका, इसलिए छात्र परेशान हैं क्योंकि eo/ro का परिणाम आने के बावजूद भी दोस्तों अभी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा। एक सौ ग्यारह पद हो चुके हैं दोस्तों, डबल विद्यार्थियों को पास किया जाएगा, दो सौ बाईस छात्रों का डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, उसके बाद ये प्रोसेस चलेगा। तो अभी इसमें समय लगेगा, लेकिन अपडेट के अनुसार दोस्तों Rpsc eo/ro भर्ती का परिणाम है वो इसी सप्ताह में कभी भी जारी हो सकता है। अब थोड़ा कट ऑफ के बारे में बात कर लेते हैं, कट ऑफ क्या रहने की संभावना है eo/ro भर्ती की। देखिए जनरल कैटेगरी की नब्बे से पंचानवे, ओबीसी सतासी से बानवे, ईडब्ल्यूएस की पचासी से नब्बे, एससी की तिरासी से अठासी, एसटी में अस्सी से पचासी, अदर की पचहत्तर से अस्सी कट ऑफ रहेगी। ये दुगना कट ऑफ है, फाइनल कट ऑफ में पाँच अंक तक कट ऑफ बढ़ जाएगी, क्योंकि दोस्तों पहली पारी में नॉर्मलाइजेशन के थ्रू नंबर बढ़ने वाले हैं। जी हाँ दोस्तों, पहली पारी वाले छात्रों के लिए बेनिफिट रहने वाला है कि उनके नंबरों में बढ़ोतरी होगी। तो eo/ro भर्ती के परिणाम को लेकर ये थी जानकारी। आशा करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो को शेयर जरूर कर देना, चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना eo/ro की लेटेस्ट न्यूज़ के लिए। जय हिंद, वंदे मातरम।